नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel BSc maths पे। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ BSc maths के set theory का एक्सरसाइज 2 का क्वेश्चन नंबर 1 का पूरा का पूरा सॉल्यूशन, जो कि हमारा होने वाला है lalji prasad book से। तो दोस्तों एक दो छोटी छोटी बातें मैं बताना चाहूँगा कि मैंने एक्सरसाइज 1 का क्वेश्चन नंबर 1 से 7 तक का पूरा का पूरा सॉल्यूशन वीडियो डाल दिया है यूट्यूब पे, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। साथ ही मैंने set theory का एक्सरसाइज 1 का थ्योरी पार्ट का भी वीडियो डाला है, जो कि अगर आप एक्सरसाइज 1 को अगर सोल्व करने जाते हैं तो आपको वो थ्योरी पार्ट बहुत ही हेल्पफुल रहेगा, जो कि आपको क्वेश्चन सोल्व करने में मदद करेगा। तो वो वीडियो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका भी लिंक मिल जाएगा। साथ ही मैं जो भी यहाँ पे एक्सरसाइज का सॉल्यूशन करवाता हूँ उस सब का आपको पीडीएफ जो होता है, पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे दे देता हूँ। तो टेलीग्राम चैनल में भी आप लोग ज्वाइन हो जाइए ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिल सके और जल्दी जल्दी पीडीएफ मिल सके। और साथ ही आपको जो भी वीडियो की ज़रूरत होगी आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे बता सकते हैं, हमारे ग्रुप में जुड़ के बता सकते हैं कि आपको ये वीडियो की ज़रूरत है, तो वो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो अभी एक्सरसाइज 2 का जो थ्योरी पार्ट का वीडियो है वो अपलोड एक दो दिन में मैं कर दूंगा। थोड़ा सा पीडीएफ बनाना, उसका पीपीटी बनाना बाकी है, तो वो जैसे ही बन जाता है मैं आपको एक्सरसाइज 2 का भी थ्योरी पार्ट का वीडियो अपलोड कर दूंगा। तो अभी हम लोग एक्सरसाइज 2 का क्वेश्चन नंबर 1 का सॉल्यूशन देखने वाले हैं। तो एक्सरसाइज 2 का क्वेश्चन नंबर 1 क्या कह रहा है, if A is proper subset of C, दिया गया है कि अगर A proper subset of C है और B proper subset of D है तो प्रूव करना है कि A union B proper subset of C union D है। तो हमारे पास सबसे पहले हम लिखेंगे क्या, हमको दिया गया है कि A proper subset of C है, दिया गया है कि A proper subset of C है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि अगर A proper subset of C है then implies, उसका मतलब ये होता है कि अगर x बिलोंग्स, बिलोंग कर रहा है ए से तो x बी सी से भी बिलोंग करेगा, और B proper subset of D है उसका मतलब क्या होता है कि x अगर b से बिलोंग कर रहा है तो x क्या चीज़ d से भी बिलोंग करेगा। तो इसको हमने इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन सेकेंड मान लिया है। उसके बाद हम देखेंगे कि हमको प्रूव क्या करना है। तो ए यूनियन बी प्रूव करना है कि ये क्या है, प्रॉपर सबसेट है सी यूनियन डी का। तो हम लोग सबसे पहले इसको प्रूव करने का सही तरीका यही होता है कि हम लोग x बिलोंग्स टू इतना मान लेंगे और अगर x और x belongs to A union B मान लेंगे और x belongs to C union D आ जाएगा, तो इसका मतलब ये हमारा प्रॉपर सबसेट प्रूफ हो जाता है। तो सबसे पहले हम लोग मान लेंगे x belongs to A union B, मान ले रहे हैं कि x क्या है, ए यूनियन बी से बिलोंग कर रहा है, then implies x belongs to A union B।
तो अगर एक्स ए यूनियन बी से बिलोंग कर रहा है, इसका मतलब क्या होता है कि एक्स ए से भी बिलोंग कर रहा है या फिर और एक्स बिलोंग्स टू बी, या तो ए से बिलोंग कर रहा है या फिर बी से बिलोंग कर रहा है। उसके बाद इतना हो जाने के बाद हम लोग देखेंगे कि फिर एक्स बिलोंग्स टू ए का मतलब क्या यहाँ पे है। अगर एक्स बिलोंग्स टू ए है इसका मतलब एक्स बिलोंग्स टू सी भी है, तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे उसके बदले में एक्स बिलोंग्स टू सी। फिर एक्स बिलोंग्स टू बी है तो उस तो उसका मतलब क्या है कि एक्स डी से भी बिलोंग कर रहा है, तो यहाँ पे लिख देंगे एक्स बिलोंग्स टू डी। फिर अगर इन यहाँ पे वही चीज़ मैंने लिखा है कि फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकेंड, ये फर्स्ट और सेकेंड से लेके, तो एक्स बिलोंग्स टू सी और एक्स बिलोंग्स टू डी, तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि x belongs to C union D. तो अब हम लोग लास्टली देखेंगे कि हमने कहाँ से चला था और कहाँ पहुँच गए। तो हमने यहाँ से चला था, यहाँ से हमने चला था कि x belongs to A union B से हम लोग हम लोगों ने चलना शुरू किया था और हम लोग कहाँ पहुँच गए, x belongs to C union D पर पहुँच गए। तो यहाँ पे मैंने नीचे लिख भी दिया है कि thus if x belongs to A union B then implies x belongs to C union D. अगर एक्स ए यूनियन बी से बिलोंग कर रहा है इसका मतलब सी यूनियन डी से भी बिलोंग कर रहा है। Hence A union B is a proper subset of C union D if A is a proper subset of C and B is a proper subset of D. तो इसका मतलब क्या हुआ कि ए यूनियन बी क्या है, हमारा प्रॉपर सबसेट है सी यूनियन डी का। कब है, जब ए प्रॉपर सबसेट बी का है, सी का है सॉरी, और बी प्रॉपर सबसेट डी का है। तो ये था क्वेश्चन नंबर वन का सॉल्यूशन। और अगर आपको क्वेश्चन नंबर टू का भी सॉल्यूशन चाहिए, थ्री का भी सॉल्यूशन चाहिए, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको उसका भी सॉल्यूशन करा दूंगा। चलिए, thanks for watching.